हेलो दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ अपने laptop की या Desktop की Profile pic को कैसे चेंज करें या update करें। तो सबसे पहले हम अपने Desktop या laptop पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद टास्क बार में जो विंडो का आइकन दिखाई दे रहा है उस पर टैप करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ़्ट कॉर्नर पे बॉटम साइड पे जिस भी नाम से आपने लॉगिन किया हुआ है वो नाम यहाँ पर दिखेगा। तो उस पर डबल क्लिक करना है। तो उसके बाद चेंज अकाउंट सेटिंग पे जाना है। तो आपको यहाँ पर इस तरीके की कुछ स्क्रीन दिखाई देगी। तो आपको अपनी Profile pic को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पहले से ही Profile pic लगाई हुई है, तो मुझे इसको चेंज करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्रिएट योर पिक्चर वाले ऑप्शन में दो ऑप्शन है। तो पहला ऑप्शन है कैमरा। तो यदि आप अपने laptop या Desktop पे कैमरे के थ्रू इसे क्लिक करके फ़ोटो चूज़ कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है ब्राउज़ फॉर वन। तो आप अपने Desktop से कोई भी पिक लेके इससे चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ब्राउज़ फॉर वन का ऑप्शन चूज़ किया है। देन उस पर जो भी फ़ोटो मैं लेना चाहता हूँ वो फ़ोटो सेलेक्ट कर ली है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक एरर आया है इंटरनेट कनेक्टिविटी का। तो इसके लिए दोस्तों आपका Desktop या laptop इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने अपने Desktop को इंटरनेट से कनेक्ट कर लिया है। तो जैसे ही मेरा laptop इंटरनेट से कनेक्ट हो गया तो फ़ोटो जो मैंने सेलेक्ट की थी वो देख सकते हैं अपडेट हो गई है। तो दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you.